So, what's up guys, this is Samir and you are watching Technical Biz Channel तो आज हम बात करने वाले हैं, overclocking के उपर की overclocking होता क्या है और overclocking किस तरह की जाती है और overclocking से क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है तो अगर आपको ये वीडियो पसंदा है तो लाइक भी कर दीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तुकि मैं हापे टेक्निकल और जेनुवन इंफोर्मेशन लाता रहाता हूं अपने इस चैनल पे ठीक है तो अगर आपको वीडियो पसंदा है तो लाइक भी कर दीए तो आएए शुरू करते हैं तो सबसे पहले overclocking के शुरुआज जो है वो हुई कहां से आज जो है कमपनिया day to day यानि की एक महीने के अंदर तीन महीने के अंदर जो है वो ने-ने प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ट जो है वो निकाल रही है जिसकी वज़े से पुराने जिन्होंने ग्राफिक कार्ट आप जानते हैं बहुत महेंगे आते हैं तो आपने एक साल पहले purchase करा और आप एक साल बाद नया निकाल दिया तो आपका ग्राफिक कार्ट पुरान हो जाएगा और कुछ गेम्स जो होते हैं या कुछ वीडियो एडिटिंग जो है वो लैक करने लग जाती है उन सब में ठीक है तो जो है इसी लिए ओवर क्लॉकिंग का जो है वो निकला ओवर क्लॉकिंग लोगोंने ओवर क्लॉकिंग का मतलब यह होता है कि आप अपने प्रोसेसर की जो है वो पावर जो है वो बढ़ा सकते हैं कुछ सेटिंग्स करके पावर जादा करके अगर आप किसी चीज को पावर जादा देंगे तो आपको भी पता है वो चीज जो है वो अपनी maximum level तक पहुँच जाएगी यानि कि उसकी efficiency हमको great efficiency मिलेगी और इसकी overclocking का सबसे जादा use जो होता है वो आज mining में हो रहा है bitcoin mining और इन सब चीज़ों में overclocking जो है वो बहुत फायदेमन चीज़ ठीक है तो यहाँ पर आपका एक साल पुराना हो गया है तो आप उसको overclock करके आप उसकी performance बढ़ा सकते हैं मान लीजे आप अपने यहाँ पर processor की भी performance बढ़ा सकते हैं मान लीजे आपने को प्रोसेसर खरीदा वो clock कर सकते हैं कंपनी खुद कहती है लेकिन overclocking की disadvantage जहाँ पर यह आ जाती है निकल की कि overclocking अगर आप मान लीजे किसी भी चीज को जादा उसकी efficiency maximum level तक करेंगे तो वो जादा machine है वो heat generate करेगी उसकी tendency यही है कि वो heat generate करेगी और उस heat बहुत सारे लोग जो है वो अपने पूरे प्रोसेसर का भी बरबाद कर देते हैं और बहुत सारे लोग करके उससे इतना फायदा लेते हैं कि उसको नया ग्राफिक कार्ड ये नई प्रोसेसर खरीदने की जरूवत निकलती है और बहुत से लोग उस heat को नजर अन्दास कर देते हैं और कोई extra fan वहां प इनरेट करता है तो यहां पर यह कुछ थी ग्राफिक काड की बात हैं बहुत शॉर्ट वीडियो बनाई है मैंने आप लिए की ग्राफिक का और यह ओवरक्लॉकिंग किस तबापने प्रोसेसर से अपनी मेक्सिमम आपट लेना ताकि हम उससे ज्यादचा फैदा उठा सकें तो यहां पर इसके advantages यह हैं कि आपका जो पुराना हो चुका है अगर कोई चीज और आप उसमें कोई high-end game खेलना चाहते हैं और वो lag कर रहा है यानि कि हलका से या उसमें high graphics पर नहीं चल रहा है तो आप उसको simply MSI software आता है बहुत सारे software available है power जादा या कम करके उसमें और भी बहुत सारे चीज़ें देखी जाती है उसमें maximum output आप ले सकते हैं उस चीज से तो यह बहुत अच्छी चीज है और अगर इसकी heat जो है वो maintain रखें तो प्रोसेसर की life भी इसमें maintain रहती है अगर आप इसमें heat का ध्यान नहीं रखेंगे तो प्रोसेसर की life जो है वो कम हो जाती है ठीक है तो यहां पर यह थी कुछ बाते हैं अगर आपको एक वीडियो थोड़ी सी भी informative लगी है तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए और like भी कर जिए इस वीडियो को so see you soon in a next video